नमस्कार दोस्तों, Shah Rukh Khan के बेटे Aryan Khan को ड्रग क्रूज शिप केस में बेल मिलने के कुछ ही दिनों बाद अभी एक बहुत बड़ा बवाल मचा हुआ है। लोग ये बोल रहे हैं कि Akshay Kumar, खिलाड़ी कुमार, वही शख्स है जिसने Aryan Khan को गिरफ्तार करवाया और इतने दिनों तक Aryan Khan जेल में थे, उसके पीछे है Akshay Kumar. जी हाँ दोस्तों, ये एक बहुत बड़ी बात अभी निकल के आई है और ये बात करने वाला मैं नहीं हूँ, ये बात करने वाले हैं महाराष्ट्र के एक बहुत बड़े मंत्री Nawab Malik, जो काफ़ी दिनों से NCB के जोनल डायरेक्टर Sameer Wankhede पे निशाना कसे हुए थे। Nawab Malik ने अभी ये दावा किया है कि Bollywood को अभी मुंबई से नोएडा शिफ्ट किया जा रहा है। जो मुंबई में जो Bollywood बोल के जो हम लोग जानते हैं एक इंडस्ट्री है, उस इंडस्ट्री को अभी नोएडा शिफ्ट किया जा रहा है और उस इनिशिएटिव में आदित्यनाथ, योगी आदित्यनाथ मुंबई आए थे और कई सारे बीजेपी के मंत्री योगी जी से मिले थे, ऐसा Nawab Malik ने दावा किया है। इसके तुरंत बाद KRK, जो Bollywood के एक मशहूर सेल्फ प्रोक्लेम्ड क्रिटिक है, उन्होंने ये बोला है कि Akshay Kumar भी योगी जी से मिले थे, योगी आदित्यनाथ से Akshay Kumar की मुंबई में भेंट हुई थी। तो यहाँ पे ऐसा बोला जा रहा है कि शायद Akshay Kumar भी उस साजिश में है जिसमें Bollywood को नोएडा शिफ्ट किया जा रहा है और उसी के दौरान Aryan Khan की गिरफ्तारी भी हुई है, क्योंकि Aryan Khan का गिरफ्तार होना एक बहुत बड़ा पॉलिटिक्स का हिस्सा था, ऐसा ही दावा कर रहे हैं Nawab Malik. तो अगर आप उनकी माने तो Bollywood के जो खान्स है उनको पीछे छोड़ने के लिए, उनको धक्का देने के लिए, उनको झटका देने के लिए ऐसी साजिश हुई थी और इस साजिश में Akshay Kumar भी हो सकते हैं। इसका ये रीज़न है क्योंकि अगर आपको पता होगा कि 90s के दशक में Akshay Kumar और Shah Rukh Khan के बीच एक कोल्ड वॉर चल रहा था, उसमें Shah Rukh Khan जीत रहे थे क्योंकि Shah Rukh Khan ने back to back hit movies दी है। उसके बाद अगर आप लेट 2000 की बात करें तो फिर Akshay Kumar ने डोमिनेट किया है, एक के बाद एक हिट मूवीज़ Akshay Kumar की आ रही थी और Shah Rukh Khan की पिछली हिट मूवी कब आई थी ये हमें शायद अभी पता भी नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक कोल्ड वॉर चल रहा था। Shah Rukh Khan ने एक दफ़ा Akshay Kumar को वेटर भी बोला था, क्योंकि Akshay Kumar जैसे आपको पता है कि Bollywood में आने से पहले उन्होंने कई सारे पार्ट टाइम जॉब्स उन्होंने किया था, जिसमें एक वेटर का काम भी था। तो इसी पे तंज कसते हुए Shah Rukh Khan ने Akshay Kumar को वेटर भी बोला था। और उसके बाद अभी Aryan Khan Shah Rukh Khan के बेटे हैं और आरव कुमार जो Akshay Kumar के बेटे हैं, इन दोनों में भी एक कंपैरिजन चल रहा है। सब जगह पे आप देख सकते हो कि आर्यन और आरव की वीडियोस वायरल हो रही है, दोनों में कंपैरिजन हो रहा है। और अक्टूबर के तीन तारीख को NCB ने Aryan Khan और उनके दोस्तों को गिरफ्तार किया था। तो ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है कि शायद कि Akshay Kumar इसके पीछे है, Akshay Kumar इसमें शामिल है।
तो KRK से ये जो ट्वीट आया है ये एक पक्की खबर तो नहीं है, लेकिन ऐसा हो सकता है कि Akshay Kumar इसमें शामिल है। ये जो पूरा कॉन्स्पिरेसी चल रहा है, ये जो पूरा षड्यंत्र चल रहा है, इसका एक हिस्सा Akshay Kumar भी है। दोस्तों, और एक खबर सुनने को ये मिली है कि Aryan Khan बहुत जल्द जेल में जा सकते हैं, क्योंकि Aryan Khan के खिलाफ NCB ने जो चार्जेस लगाए हैं वो अभी पब्लिक डोमेन में आ गया है। और वहाँ पे आप देख सकते हो कि NCB का ये कहना है कि Aryan Khan के पास से उन्हें कोकेन, एमडीएमए, चरस, गांजा, बहुत सारे ड्रग्स और कैश मिला था, जिसके कारण Aryan Khan को गिरफ्तार किया गया था। तो अगर NCB का ये जो दावा है ये सच है तो Aryan Khan के खिलाफ आप देख सकते हो कि ठोस सबूत थे, जिसके कारण Aryan Khan को इतने दिनों तक जेल में रखा गया था। और नॉर्मली इन केसेस में बेल इतनी आसानी से नहीं मिलती, लेकिन Aryan Khan के केस में इंडिया के दो बड़े-बड़े क्रिमिनल लॉयर्स फाइट कर रहे थे, जिसके कारण Aryan Khan को बेल मिल गया। लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये बेल बहुत ज़्यादा दिनों तक Aryan Khan पे लागू होगी और बहुत जल्द Aryan Khan को फिर से जेल का दरवाज़ा खटखटाना पड़े। दोस्तों, Bollywood में ये जो पॉलिटिक्स चल रहा है ये बहुत पहले से ही हम लोगों को पता चल गया था, स्पेशली तब जब सुशांत सिंह राजपूत को मारा गया था और उसके बाद Bollywood से जो रिएक्शन आया था वो देखने लायक था। Bollywood से एक भी बड़ा स्टार आके सामने ये नहीं बोला कि हमें न्याय चाहिए, हमें जस्टिस चाहिए, हमें सीबीआई प्रोब चाहिए, ऐसा किसी ने भी नहीं बोला। लेकिन जब Aryan Khan को बेल मिल गई उसके बाद तो Bollywood में जैसे जश्न छाया हुआ था, सारे लोग आके बोल रहे हैं कि जस्टिस हो गया है, ये भी बोल रहे हैं लोग कि आज हम लोग पार्टी करेंगे। मैंने मेरे पिछले वीडियोज़ में भी आपको यही बताया था कि कैसे एक दोगली एक यहाँ पे ग्रुप है Bollywood में जो Aryan Khan को तो सपोर्ट कर रही है, Aryan Khan को बेल मिल गई उसके बाद ये लोग खुशियाँ मना रहे हैं, पब्लिक फोरम्स में आके पोस्ट कर रहे हैं। लेकिन जब सुशांत सिंह राजपूत की मौत हुई थी तब इनमें से किसी ने भी आके कुछ नहीं बोला। तो Bollywood में एक लॉबी है, ये तो आपको दिख ही रहा है, और कितना घिनौना और गंदा रूप ले सकती है ये लोग, Bollywood के कितने घिनौने हो सकते हैं ये तो आपको पता ही चल रहा है। आपको क्या लगता है इस पूरे एपिसोड के बारे में, आपके क्या राय है मेरे वीडियो के कमेंट सेक्शन पे ज़रूर लिखिए और रेगुलर अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों। टेक केयर, जय Hind and justice for Sushant and.